नमस्ते, regionalflavours में आपका स्वागत है। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिए। आज हम बनाने वाले हैं काले चने और नेनुए की सब्जी, जो हमारे यहाँ बहुत ही फेमस है। चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए हम लेंगे एक कप काला चना। इसको मैंने रात में दो बार अच्छी तरह से पानी से धोकर भिगा दिया था। रात भर नहीं तो कम से कम छः से सात घंटे आप इसको ज़रूर भिगाएं। भीगे हुए चने को हम एक कुकर में ट्रांसफ़र कर लेंगे। चने को भिगाते समय मैंने इसमें दो कप पानी डाला था, जो पानी मुझे थोड़ा सा कम लग रहा है, इसलिए मैंने इसमें थोड़ा सा पानी और डाल दिया है। फिर इसका ढक्कन लगाकर हम इसे मध्यम आंच पर छः से सात सीटी आने तक पकाएंगे। अब कुकर में सीटी आ चुकी है, हम गैस को बंद कर देंगे और इसको ठंडा होने देंगे। जब तक कुकर ठंडा हो रहा है तब तक हम सब्जियां काट लेंगे। ये मैंने आधा किलो नेनुआ लिया है, इसे तोरी भी कहते हैं, और इसका छिलका उतार कर इसे धुलकर हमने इस तरह से बारीक काट लिया है। अब हमने तोरी काट ली है, इसे हम एक टोकरी में ट्रांसफ़र कर लेंगे। उसके बाद हम एक मध्यम आकार की प्याज को बारीक काट लेंगे। एक हरी मिर्च को भी बारीक काट लेंगे और मैंने लिया है बीस लहसुन की छोटी कलियां। अब हम एक कढ़ाई में लेंगे तीन टेबलस्पून सरसों का तेल और तेल को अच्छी तरह से गर्म कर लेंगे। फिर इसमें डालेंगे हाफ टेबलस्पून जीरा और वन फोर टेबलस्पून हींग। उसके बाद इसमें डाल देंगे लहसुन की कलियां, हरी मिर्च और प्याज। अब प्याज, लहसुन और मिर्च को हम तेल के साथ मिला लेंगे ताकि इन्हें फ्राई कर सकें। और प्याज को हम मध्यम आंच पर तब तक भुनेंगे जब तक ये आधी पक ना जाए। प्याज के आधा पकने के बाद हम इसमें डाल देंगे एक मध्यम आकार का कटा हुआ टमाटर, वन फोर टेबलस्पून लाल मिर्च पाउडर, हाफ टेबलस्पून सब्जी मसाला, वन फोर टेबलस्पून सौंफ पाउडर और हाफ टेबलस्पून धनिया पाउडर। इन सारे मसालों और टमाटर को हम प्याज के साथ मिला लेंगे। अब हम इसमें डाल देंगे नमक स्वादानुसार। नमक मिलाकर हम मध्यम आंच पर इन मसालों को तब तक भुनेंगे जब तक ये मसाले अच्छी तरह से पक नहीं जाते और ये तेल नहीं छोड़ देते। इनको हम चलाते रहेंगे ताकि ये जले नहीं। अब मसालों ने तेल छोड़ दिया है। अब हम इसमें तोरी डाल देंगे। तोरी को हम मसालों के साथ मिला लेंगे और इसे मध्यम आंच पर ढककर पकाएंगे। जब तक मैं इसे मिला रही हूँ, अगर आप चैनल पे नए हैं या फिर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अब इसका ढक्कन लगा देंगे और इसे पकने देंगे। अब तोरी ने पानी छोड़ दिया है और काफ़ी हद तक पानी सूख भी चुका है। अब हम थोड़ी देर लगभग पाँच मिनट इसको खुले में पका लेंगे और फिर इसमें उबला हुआ चना डाल देंगे।
इस समय कढ़ाई बहुत गर्म है, इसलिए चने को बहुत ही सावधानी से इसमें डालें। और चना डालने के बाद हम इसे तोरी के साथ मिला लेंगे और इसे ढककर मध्यम आंच पर बीच-बीच में चलाते हुए पका लेंगे। इसे हम अगले लगभग 10 मिनट तक पकाएंगे। इसे इस तरह से पकाने से सब्जी आपस में अच्छी तरह से मिल भी जाती है और जो मसालों का स्वाद होता है वो चने में भी घुल जाता है। अब इसे पकते हुए 10 मिनट हो चुके हैं। अब हम इसमें डाल देंगे हाफ टेबलस्पून गरम मसाला और इसे सब्जी के साथ मिलाकर हम चेक कर लेंगे कि चना हो गया है या नहीं। और ये देखिए, चना बिल्कुल अच्छी तरह से पक चुका है। अब हम कर लेंगे तड़के की तैयारी। तड़के वाले बर्तन में डालेंगे एक टेबलस्पून देसी घी और घी को धीमी आंच पर अच्छी तरह से गर्म कर लेंगे। इसमें डालेंगे वन फोर टेबलस्पून हींग, लहसुन और अदरक के जूलियंस और दो लाल मिर्च। ये मैंने पाँच लहसुन की कलियों का जूलियन और एक इंच अदरक का जूलियन काट लिया था। इसको चलाते हुए घी में पकाने के बाद हम इसमें डालेंगे एक टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च। कश्मीरी लाल मिर्च डालकर हम इसे भी घी के साथ मिला लेंगे और इसे हाई फ्लेम पर हम 30 सेकंड के लिए पकने देंगे। इससे कश्मीरी मिर्च भी इसमें भुन जाएगी और उसके बाद हम गैस को बंद कर देंगे। और ये लीजिए, लग गया हमारा तड़का। अब इस तड़के को हम सब्ज़ी के साथ मिला लेंगे और इसे गर्मा-गर्म चावल के साथ सर्व करेंगे। वैसे तो ये सब्ज़ी चावल और रोटी दोनों के साथ बहुत अच्छी लगती है। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिए ताकि आगे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। इस रेसिपी को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। अपना और अपने परिवार का ध्यान रखिए। आपसे मिलते हैं हम अगली वीडियो में।